गुद मॉर्णिंग फ्रेंड्स करेंसी प्रीमर्केट अनलेशिस पर आप सभी का स्वागत है आज है 21st of June 2022 कल नियुएक फॉलेडे था जिसके बज़े से युएस सेशन्स में कुछ एक्टिविटीज हुआ नहीं है आज थोरा से जाधा एक्टिविटी हो सकता है आए देखते है दो करेंसी क conjunction में हमारी द्वारे दिन का ग्रींटेस हो से हुआ है तो वही हम यहां पर expect कर रहे हैं, यानि आपका 17th June के लो के नीचे एक दो घंटा अगर sustain कर जाता है and follow through मिलता है. In such a scenario, dollar index में अच्छा गासा downward movement हम देख सकते हैं. In such a scenario, वही में expect movement towards 102.50. So, only condition is that 17th June के लो के नीचे, hourly candle पे एक दो hourly candles sustain कर ना चाहिए and follow through कर ना चाहिए. In dollar रुपी में क्या हुआ, कल और पर्सो जादा कुछ activity हुआ नहीं, काफी narrow range candles बन रहा है. And what it means that we are expecting for 17th June के नीचे नीचे सस्टेन होना, 17th June के नीचे, that is 77.89. 77.89 के नीचे एक अधा घंटा अगर सस्टेन कर जाता है and उसके लो के नीचे follow through करता है. In such a scenario, रुपी is expected to appreciate. In such a scenario, in coming few days, we may expect रुपी to move towards 77.35 to 77.40. So, here are two conditions that every day I am repeating that price should close below 17th June low. In such a scenario, it will be considered as a false breakout and thereafter, if it is a false breakout, then the other end of the range will be the next target. GPP dollar हम देखेंगे तो कल एक छोटा मोटा कंदल फॉर्मेशन स्टा, that means it traded in between 1.280 and 1.2198. क्यूंकि नियुक्य नियुक्त है, जादे कुछ एक्टिविटीज हो नहीं, हुआ नहीं है. So, that being the case, what we expect रहाँ पे, some sort of a range shift is expected. Range shift, what it means कि यह जो आपका 17th June के high के उपर, and once 17th June के high के उपर, एक hourly candle, close दे देगा, and follow through देगा, in such a scenario, Euro dollar is heading towards 1.0800. Dollar yen, dollar yen अभी है, 1.35.08 है, तो इसको अगर नीचे जाना है, तो इसको अगर नीचे जाना है, तो इसको अगर नीचे जाना है, तेन एचह तो जोन वेला 17th June low. और otherwise, some zigzag volatile movements are expected in this particular instrument. एगर हम जी जी बीप अम यह टेकिनगे जी बीप अधिन में भी एक रेंच इस रेंग ऑन कहो और सेवंटीन जून के ख़ी उपर सबितें जी एंच कहा एक आचरव जैसे ही आूर ले विसित को लंग में से डे देखता है दिस परिंदे अइटा थेंग all the currency pairs are having similar type of formations in such a scenario what will happen 17-year-old a high key open again hourly basis for close data and then in such a scenery it is heading towards 83.50 83.75 JPY INR JPY INR again if you can look in each a sustained that then again fresh low is expected and high is only possible 17 June K high K above me so Joe Abby as of now it's not a good check me right so either it has to break below the low to make a fresh low else some sort of sideways shopping moment in between these that is 0.5740 and 0.5900 dollar candy taking the dollar candy yeah Joe yeah yeah double top formations what you can do yeah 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 1.3050 का 1.3050 का लेकिन यहां पर double top formation बना के अभी नीचे आ रहा है तो यहां पर आपका sell-off तभी होगा अच्छा-कासा जब इसका low के नीचे sustain करेगा इसका low बोले तो आपका करने के बाद एक डाउनवर्ड करेक्शन सम री ट्रेस्मेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और सी डॉलर में और सी डॉलर में वही है कि 17 जुन के हाई के ऊपर क्लोज आवर्ली विसिस पर क्लोज देना चाहिए एंड फॉलो थ्रो उपर के तरफ देना चाहिए देन अनली दैन इस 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 में मूफ तोफ पॉइंट सेवन टू सिक्स जिरो एल्स यह जो डॉबल बटम फॉर्मिशन हुआ है अभी आपका कि 12 में एंड 14 जून के बीच में इसको तोर के अगर नीचे जाना है तक और विंसिंग नीचे के तरफ क्लोज देना पड़ेगा तो उसके लिए हमें इंतेजार करना है अगर डॉलर सी एनिच देखेंगे डॉलर सी एनिच पर कि अपका मॉर्निंग से ही एक सेल अफ दिखे रहा है जैसे ही आपका 16 जून के लोग के नीचे आवली बैसे स्पेक लोज दे देगा देर कुई मैं एक्सपेक सम अप्रिसेशन इन सी एन एच और डाउनवर्ड मॉबेंट वर्स देट पॉइंट 6.62 70 के तरफ यू कि आउयल आपका 17 जून को एक अच्छा का सा सेल अफ दिखा गया था उसके बाद कल अलका सा एक चोटा पॉजिटिव केंडल आया था एंड आज फिर उपर के तरफ जा रहा है यहां पे आग्याज आपका प्राइस अज़िट आपका 17 जिलनेशे आता है एंड लोको तोरता है जैन विए एक्सप्थे एंग जोग डाउंवर्ड मॉब्में इस पाटिकलर इंस्टूमें यह अगर यहां पे आता है यहां पे आता है सेंटर में रिजिस्टेंस लेता है एंड उसके बाद इस लोको तोरता है we may expect a good downward movement in this particular instrument so in such as a case our first target will be 97 97.50 10-year-old strike area if we will see what is expected means this high and this is the 16th june which is sideways movement expected है एक बार अगर 16 जून के लोग के नीचे close दे देता है then and only then we may expect some corrections else else ये दोनों रेंज के बीच में ही फसा रहेगा till next FOMC date is approaching so currency अभी के लिए इतना ही ये वीडियो आप लोग गोत्रों करने के लिए सभी को धन्यवाद please like comment and share among your जो जितने भी ग्रूप से उनके बीच में आप लाइक शेयर किजिए also जिन्हों ने subscribe नहीं किया है please subscribe my channel it's a just a appeal or a this one request that key it will give me some sort of appreciation that I am doing some good words towards this particular analysis so abhi ke लिए इतना ही आप सभी का दिन शुभो धन्यवाद